Hello aspirants, welcome to Unlock GS Academy. ये है आपकी मास सीरीज जिसमें हम UPSC Mains के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं। आज का सेशन है वीक फर्स्ट का सेकंड सेशन, जिसमें हम जीएस पेपर टू के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जिसके अंतर्गत दो क्वेश्चन रहेंगे भारतीय राज व्यवस्था खंड से और एक क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे गवर्नेंस खंड से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का इंपॉर्टेंट सेशन। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका जीएस पेपर टू के भारतीय राज व्यवस्था खंड से है, जिसमें आपसे पूछा गया है कि कई प्रतिकूल कार्यों के परिणाम स्वरूप राज्य के राज्यपाल की मुख्य रूप से केंद्र का एजेंट होने की जो प्रतिष्ठा है उसको संघीय लोकतांत्रिक संवैधानिक प्रणाली के परिप्रेक्ष्य से दूर करना मुश्किल हो गया है। इस बात की आपको जांच करनी है 250 शब्दों के अंतर्गत। तो इस क्वेश्चन में आपको राज्यपाल के पद के बारे में बताना है, उसके संबंध में कौन-कौन सी आलोचनाएं की जाती हैं, उसको केंद्र का एजेंट कहकर संबोधित किया जाता है। इसके साथ ही उससे संबंधित जो केंद्र राज्य संबंध के लिए जो आयोग बने हैं उनकी सिफारिशों के बारे में इसमें आपको डिस्कस करना है। इसके बाद इसमें आपको निष्कर्ष इसके अंतर्गत देना है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की हमारी वही अप्रोच रहेगी। सबसे पहले हम इसके इंट्रोडक्शन से इसकी शुरुआत करेंगे, फिर इसकी संरचना या बॉडी का निर्माण करेंगे, फिर निष्कर्ष के साथ इस क्वेश्चन को एंड करेंगे। अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के इंट्रोडक्शन के बारे में, तो जो संविधान का अनुच्छेद है एक सौ चौवन, उसके अंतर्गत ये कहा गया है कि राज्य का एक प्रमुख कार्यकारी होगा जो कि राज्यपाल इसके अंतर्गत होगा। इसके अलावा जो बी आर अंबेडकर हैं वह राज्यपाल के कार्यालय को उन्होंने गरिमा का कार्यालय कहा था, यानी कि उन्होंने ऑफिस ऑफ डिग्निटी राज्यपाल के कार्यालय को कहा। इसके अलावा वह केंद्र का एजेंट नहीं बल्कि एक स्वतंत्र संवैधानिक कार्यालय के रूप में राज्यपाल का पद है जो कि सहकारी संघवाद की धुरी के रूप में कार्य करता है। इसके अलावा जो हमारे भारत के संविधान का अनुच्छेद 155 और 156 है, वह भारत में राज्यपाल की जो नियुक्ति की जाती है वह राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और वह जो अपने पद पर रहता है वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही अपने पद पर रहता है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन की स्टार्टिंग की जा सकती है। इसके बाद अगर हम बात करें राज्यपाल की भूमिका के बारे में, तो भारत देश के विविध और दूर दराज के राज्यों में राष्ट्र का जो औपचारिक प्रमुख होता है, यानी कि जो राष्ट्रपति होता है, और प्रत्येक राज्य के जो मुख्यमंत्री होते हैं उनके बीच में संपर्क के रूप में कार्य करने के लिए राज्यपाल के पद की भूमिका इसके अंतर्गत निर्धारित की गई है। इसके साथ ही उनका जो कर्तव्य है विभिन्न राजनीतिक दलों से संबंधित संघीय सरकार एवं राज्य सरकारों के बीच जटिल संबंधों के संरक्षक के रूप में उनको कार्य करना होता है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले में उन्हें केंद्र के एजेंट के रूप से उनकी आलोचना की गई। इसके साथ ही अगर हम बात करें राज्यपाल के पद की आलोचना के बारे में, तो जो राज्यपाल का जो चयन होता है वह राजनीतिक पक्षपात और संरक्षण और मित्रता के आधार पर किया जाने लगा है। इसके अलावा जो राज्यपाल केंद्र सरकार की एक आंख एवं कान के रूप में कार्य करता है। इसके साथ ही राजनीतिक उद्देश्यों के लिए राज्यपाल के पद का दुरुपयोग देखा गया है और जो संदिग्ध आधार पर जो अनुच्छेद 356 है जो कि राष्ट्रपति शासन का जिक्र करता है, उसका दुरुपयोग केंद्र सरकार के द्वारा कई बार देखा गया है, जो कि मनमाने आधार पर राज्यों पर थोपा जाता है। इसके अलावा राज्यपाल के रूप में कई जो न्यायाधीश हैं, जो पूर्व न्यायाधीश हैं, उनकी नियुक्ति देखी गई है।
इसके साथ ही सक्रिय राजनीति में शामिल लोगों की भी नियुक्ति राज्य के राज्यपाल के रूप में कर दी जाती है। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो इसमें राज्यपाल को केवल इसलिए हटाना क्योंकि वह सरकार के समान राजनीतिक एवं वैचारिक पृष्ठ पर नहीं आता, तो इस आधार पर भी राज्यपाल को इसके अंतर्गत हटा दिया जाता है। यानी कि जो बीजेपी की अगर केंद्र में सरकार बनती है तो इसमें जो राज्यपाल हैं जो कि कांग्रेस सरकार के द्वारा इसमें नियुक्त किए गए थे, उनको बीजेपी की सरकार आते ही हटा दिया जाता है। इसके अलावा इसके अंतर्गत जो संवैधानिक पीठ है उसके अंतर्गत ये कहा गया था कि एक राज्यपाल को इस आधार पर नहीं हटाया जाएगा कि वे केंद्र सरकार की पार्टी विचारधारा से मेल नहीं खाता या केंद्र सरकार ने विश्वास इसके अंतर्गत खो दिया है, तो उसके आधार पर राज्यपाल को नहीं हटाया जाएगा। तो ये बात की हमने राज्यपाल को पद कर लेते हुए आलोचना के बारे में। इसके बाद अगर हम बात करें तो इसके लिए कई सारे आयोग बने हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है केंद्र राज्य संबंध पर सरकारिया आयोग, जिसके अंतर्गत ये कहा है कि राज्यपाल का जो कार्यालय है, उसका जो कार्यकाल है, उसकी सुरक्षा होनी चाहिए और उसका आश्वासन उसके अंतर्गत होना आवश्यक है। इसके अलावा राज्यपाल एक प्रतिष्ठित व्यक्ति होना चाहिए और उस राज्य से संबंधित वह नहीं होना चाहिए। इसके अलावा राज्यपाल की नियुक्ति में राज्य के जो मुख्यमंत्री है उससे विचार विमर्श इसके अंतर्गत किया जाना चाहिए। इसके अलावा राज्यपाल हाल ही की सक्रिय राजनीति में संलग्न नहीं होना चाहिए और कार्यकाल से पूर्व केवल नैतिकता, गरिमा या संवैधानिक औचित्य के आधार पर ही उसको हटाया जाना चाहिए। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो इसमें संविधान की सिफारिशों के कामकाज की समीक्षा के लिए एक आयोग बनाया गया था, उसने भी कई सारी सिफारिशें की, जिसके अंतर्गत उन्होंने कहा कि राज्यपाल की नियुक्ति प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, लोकसभा अध्यक्ष और संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री की एक समिति द्वारा सौंपी जानी चाहिए। इसके अलावा अगर उन्हें उनके कार्यकाल से पूर्व हटाना है तो केंद्र सरकार को जो चीफ मिनिस्टर है उससे सलाह मशवरा उसके अंतर्गत किया जाना चाहिए। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो इसमें जो इंपॉर्टेंट है पुंछी आयोग की जो सिफारिश की गई थी, जिसके अंतर्गत ये कहा गया कि जिस व्यक्ति को राज्यपाल बनाना तय है उसे अपनी नियुक्ति से पहले स्थानीय स्तर पर सक्रिय राजनीति में भाग नहीं लेना चाहिए। इसके साथ ही इस आयोग के द्वारा यह सिफारिश की गई कि जो राज्यपाल के पद के लिए जो प्रसाद पर्यंत का जो जिक्र है उसको इसके अंतर्गत हटा दिया जाना चाहिए। इसके विपरीत इसे हटाने के लिए जो राज्य विधानमंडल है उसके द्वारा प्रस्ताव का प्रावधान इसमें होना चाहिए, जिसमें राज्य विधानमंडल द्वारा महाभियोग के द्वारा राज्यपाल को हटाया जाए। इसके साथ ही राज्यपाल को जो विश्वविद्यालय के जो कुलपति बनाने की जो प्रथा है, जो परंपरा है, उसको इसके अंतर्गत समाप्त होना चाहिए। इसके अलावा जो अनुच्छेद 356 और जो अनुच्छेद 355 के तहत आपातकालीन प्रावधानों के स्थानीयकरण की बात इन्होंने की कि इसमें पूरे राज्य की अपेक्षा एक जिला या कई जिलों को राष्ट्रपति शासन के अंतर्गत लाया जाना चाहिए, यानी कि पूरे राज्य पर राष्ट्रपति शासन लगाने की जगह उसके जिसमें डिस्टर्बेंस है जो कि संविधान के अनुसार नहीं चल रहा तो उस जिले के आधार पर उसमें राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। तो ये सिफारिश की पुंछी आयोग के द्वारा। इसके बाद अगर हम बात करें इससे संबंधित सुप्रीम कोर्ट की व्याख्या के बारे में तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण मामला है BP Singhal versus Union of India का मामला, जो कि 2010 में हुआ था और जो इसके अंतर्गत उन्होंने ये कहा कि राष्ट्रपति के पास बिना कोई कारण बताए या बिना अवसर दिए राज्यपाल को हटाने का अधिकार है।
हालाँकि इस शक्ति का दुरुपयोग नहीं होना चाहिए और इस शक्ति का उपयोग मनमाने तरीके से नहीं होना चाहिए, केवल दुर्लभ या असाधारण परिस्थितियों में ही इसका प्रयोग किया जाना चाहिए। इसके अलावा जो राज्यपाल केंद्र सरकार की विचारधारा से सरोकार नहीं रखता है या केंद्र सरकार ने विश्वास मत खो दिया है, तो ऐसे मनमाने आधार नहीं होने चाहिए राज्यपाल को हटाने के लिए। अगर ऐसे मनमाने आधार पर इनको हटाया जाता है तो सुप्रीम कोर्ट के अंतर्गत उसमें चुनौती दी जा सकती है। इसके बाद अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के निष्कर्ष के बारे में, तो कई दिशा निर्देशों के बाद भी राज्यपाल के पद का दुरुपयोग देखा जाता रहा है। अतः हमें जरूरत है कि इसकी गहन समीक्षा का अब समय आ गया है। इसके अलावा राज्यपाल के संवैधानिक जो जनादेश को मजबूत करने के लिए नए नियम एवं परंपराओं को लागू करना आवश्यक है और राज्यपाल के साथ गरिमापूर्ण व्यवहार किया जाना चाहिए, उन्हें केवल राजनीतिक कारणों से उनकी बर्खास्तगी नहीं होनी चाहिए। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया जीएस पेपर टू के भारतीय राज व्यवस्था खंड से। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जीएस पेपर टू के भारतीय राज व्यवस्था खंड से, जिसमें आपसे पूछा गया है कि भारत में न्यायिक व्यवस्था जबरदस्त दबाव में है, अपर्याप्त जो बुनियादी ढांचे के कारण अदालतों का बोझ बढ़ गया है, जिसके कारण बड़े पैमाने पर मामलों का बैकलॉग हो गया है। इसके कारणों का विश्लेषण करें और इससे संबंधित सुधारात्मक उपाय भी बताएँ। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको 250 शब्दों में देना है, जिसमें आपको ये बताना है कि जो न्यायिक व्यवस्था के अंतर्गत कई सारे केसेस का बैकलॉग है तो उसके कारणों के बारे में बताना है और उससे संबंधित सुधारात्मक उपाय के बारे में भी आपको चर्चा करनी है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की हमारी वही अप्रोच रहेगी। सबसे पहले अगर हम बात करें इसके इंट्रोडक्शन के बारे में, तो भारत की जो निचली अदालतों में लगभग चार करोड़ से ज़्यादा केसेस पेंडिंग हैं और उसमें जो 25 परसेंट केस हैं वे पाँच वर्षों से अधिक समय से लंबित हैं। इसके अलावा हमारे जो पूर्व सीजेआई थे एन वी रमना साहब, तो उनके द्वारा ये कहा गया था कि जो जनसंख्या न्यायाधीश जो अनुपात है उसको सुधारने के उपाय किए जाने चाहिए और वर्तमान में भारत में लगभग पच्चीस हजार जो न्यायाधीश हैं वह इसके अंतर्गत स्वीकृत हैं। इसके साथ ही जो निचली अदालतों में अगर हम बात करें तो न्यायिक रिक्तियां 20 परसेंट से अधिक हैं और जो यूपी, बिहार और वेस्ट बंगाल में लगभग एक लाख लोगों पर केवल एक ही न्यायाधीश देखा जाता है, जो कि जो अनुपात है वह काफ़ी ज़्यादा कम है। इसके साथ ही अगर हम बात करें इसमें बड़े पैमाने पर लंबित मामलों के कारणों के बारे में, तो जो संवैधानिक महत्व के जो मामले हैं उसमें सुप्रीम कोर्ट में अपील की जाती है, जिससे सुप्रीम कोर्ट में बैकलॉग इसके अंतर्गत बढ़ता जाता है। और इसमें जो सुप्रीम कोर्ट में जो अधिकांश मामले होते हैं, विभिन्न उच्च न्यायालयों की जो अपील होती है, व्यक्ति के जो मूल अधिकारों के जो उल्लंघन के मामले होते हैं, वह इसके अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग रहते हैं। इसके साथ ही दूसरा कारण है न्यायाधीशों की कमी होना। भारत में जो प्रति मिलियन जो जनसंख्या पर केवल 20 न्यायाधीश हैं, जबकि विधि आयोग ने इसमें प्रति मिलियन 50 न्यायाधीशों की सिफारिश की थी। इसके अलावा इसके अंतर्गत हम बात करें तो इसमें बार-बार स्थगन किया जाता है केसेस का, और 50% से जो अधिक मामले हैं उसमें सुनवाई में तीन बार की जो अधिकतम स्थगन किया जा सकता है किसी भी केसेस के लिए, तो उस तरीके का जो प्रावधान है उसका इसमें पालन नहीं किया जाता, यानी कि इसमें तीन बार से भी ज़्यादा उन केसेस का स्थगन किया जाता है। इसके साथ ही अगर हम बात करें इसमें कम बजटीय प्रावधान का होना और इसमें खराब बुनियादी ढांचा होना, जीडीपी का केवल 9 परसेंट न्यायिक बुनियादी ढांचे को बनाए रखने में यूज किया जाता है, जिससे गुणवत्तापूर्ण निर्णय देने में इनको विफलता आती है। इसके साथ ही जो सरकारी मामले हैं उनका बोझ भी न्यायपालिका पर सबसे ज़्यादा है। जो अगर हम बात करें लिम्स के आंकड़ों के अनुसार तो 46 परसेंट जो मामले हैं केंद्र एवं राज्य सरकार से ही संबंधित हैं। इसके साथ ही जो विशेष अनुमति याचिका होती है जो कि आर्टिकल 136 के अंतर्गत है, तो उसमें लगभग जो सुप्रीम कोर्ट में 40 परसेंट जो केस हैं वह स्पेशल लीव पिटीशन के इसके अंतर्गत हैं। इसके साथ ही अगर हम बात करें इसमें न्यायाधीशों की छुट्टियों के बारे में, तो जो सुप्रीम कोर्ट का जो काम है साल में औसतन केवल 188 दिन ही होता है। इसके अलावा जो न्यायालय प्रबंधन प्रणाली का अभाव देखा जाता है, एक न्यायालय प्रबंधक का पद सृजित किया गया है, लेकिन ऐसा देखा गया है कि कुछ न्यायालय ने इस पद को अभी तक नहीं भरा है। इसके साथ ही अक्षम जांच होना, क्योंकि जो साक्ष्य एकत्र करने के लिए आधुनिक एवं वैज्ञानिक उपकरणों की आवश्यकता होती है, जिससे इनकी कमी के कारण पुलिस प्रभावी जांच करने में अक्षम होती है, जिसके कारण से इसमें जो गवाह हैं और इसके जो इनको केस के संबंध में जो उनको साक्ष्य प्रस्तुत करने होते हैं वह करने में वह नाकाम रहते हैं। तो ये बात की हमने न्यायपालिका में जो केसेस के बैकलॉग हैं उसके कारणों के बारे में। इसके बाद अगर हम बात करें इससे संबंधित सुधारात्मक उपाय के बारे में, तो इसमें सबसे पहले हमें गुणवत्तापूर्ण न्याय के लिए बुनियादी ढांचे में सुधार की आवश्यकता है और जो संसदीय स्थायी समिति है उसने अधीनस्थ न्यायालयों के सुदृढ़ीकरण पर अपनी रिपोर्ट भी इसके अंतर्गत प्रस्तुत की है, जिसके अंतर्गत उनके द्वारा कहा गया है कि राज्यों को न्यायालय भवनों के लिए उपयुक्त भूमि उपलब्ध की जानी चाहिए। इसके साथ ही ई कोर्ट के लिए कंप्यूटरीकरण के लिए समय सीमा इसके अंतर्गत निर्धारित की जानी चाहिए। इसके साथ ही सेकंड जो उपाय होना चाहिए कि जो रिक्तियों के मुद्दे हैं उसको संबोधित किया जाए। 120वां जो विधि आयोग है उसने भी ये इस बात को कहा है। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट एवं हाई कोर्ट को संविधान के अनुसार कुशल एवं अनुभवी न्यायाधीशों को तदर्थ न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया जाना चाहिए। इसके साथ ही जो अधीनस्थ न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों के लिए जो वार्षिक लक्ष्य हैं उनकी जो कार्य योजना निर्धारित करके मामलों को निपटाने के लिए एक निश्चित समय सीमा उसके अंतर्गत निर्धारित होनी चाहिए। तो ये बात की हमने इससे संबंधित सुधारात्मक उपाय के बारे में। अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के निष्कर्ष के बारे में, तो एक अच्छे न्यायिक प्रशासन की मूलभूत आवश्यकता होती है कि उसमें केसेस को सुलभता, वहनीयता एवं त्वरित न्याय लोगों को दिया जाए। तो इसके लिए जरूरी है कि जो न्यायपालिका में जो बैकलॉग हैं उनके समाधान के लिए कार्य किए जाने की जरूरत है। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया जीएस पेपर टू के भारतीय राज व्यवस्था खंड से। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जीएस पेपर टू के गवर्नेंस खंड से, जिसके अंतर्गत आपसे पूछा गया है कि जो नवाचार सतत आर्थिक विकास और समृद्धि की आधारशिला है, देश में नवाचार को बढ़ावा देने के उद्देश्य से विभिन्न सरकारी उपायों का मूल्यांकन कीजिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको 250 शब्दों में देना है, जिसमें आपको यह बताना है कि जो इनोवेशन है, जो कि नवाचार है, वह सतत आर्थिक विकास और समृद्धि की आधारशिला होता है और हमें किस तरीके से नवाचार को बढ़ावा देना चाहिए और सरकारी उपायों को इसके अंतर्गत क्या किए जाने चाहिए जिससे कि नवाचार देश के अंतर्गत बढ़ सके।
तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की हमारी वही अप्रोच रहेगी। अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के इंट्रोडक्शन के बारे में, तो जो नीति आयोग की जो रिपोर्ट आती है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2022, तो उसमें कर्नाटक का स्थान फर्स्ट रहा, जो कि उपराष्ट्रीय स्तर पर नवाचार क्षमता और पारिस्थितिकी तंत्र को निर्धारित करता है। इसके साथ ही जो भारत का औसत नवाचार जो स्कोर है यकीनन अपर्याप्त है, क्योंकि जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स की अगर हम बात करें तो शीर्ष 25 देशों में नामित होने के लिए महत्वाकांक्षी लक्ष्य को देखते हुए इसमें कई सारी सिफारिश की गई हैं और सिफारिश में ये कहा गया है कि जो हमारा आर एन डी है उसको जीडीपी के अंतर्गत, इसके अंतर्गत आर एन डी में हमें खर्चा बढ़ाना चाहिए और इसमें निजी क्षेत्र की भागीदारी को भी प्रमोट किया जाना चाहिए और हमारी जो शिक्षा प्रणाली है उसके माध्यम से भी मानव संसाधन उत्पादन एवं मांग के बीच उसकी जो खाई है उसको पाटने का भी प्रयास करना चाहिए। तो इन आंकड़ों से इस क्वेश्चन की स्टार्टिंग की जा सकती है। इसके बाद अगर हम बात करें आर्थिक विकास में नवाचार की आवश्यकता के बारे में, तो इसमें जो नए उत्पाद एवं सेवाओं का निर्माण जो कि लोगों की जरूरतों को पूरा करते हों, जैसे कि नवाचार उन उत्पादों एवं सेवाओं तक पहुंच सुनिश्चित करता है जो कि लोगों को उत्पादक बनाता है। जैसे कि अगर हम बात करें जयपुर फूड की, तो जो हाशिए पर स्थित जो लोग हैं जिनका सामाजिक आर्थिक विकास बढ़ाने में उनकी सहायता करता है। और अगर हम बात करें 1968 में जो जयपुर में कृत्रिम अंग विशेष रूप से है, जैसे कि युद्ध में या आतंकवाद या बीमारी से पीड़ित जो लोग हैं उनका जो फुट है उसके अंतर्गत खराब हो जाता है, तो जयपुर फुट के माध्यम से उनकी उत्पादकता बढ़ाई जा सकती है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो जैसे जैसे नवाचार बढ़ता है उससे आर्थिक विकास बढ़ता है और जैसे जैसे आर्थिक विकास बढ़ता है तो उसमें देश के अंतर्गत रोजगार के संसाधन भी बढ़ते हैं। इसके अलावा लोगों का रोजगार मिलेगा तो उससे जीवन का स्तर बढ़ेगा और जीवन की गुणवत्ता इसके अंतर्गत लोगों की इंक्रीज होती है। जैसे कि अगर हम बात करें ओला उबर जैसे जो इनोवेशन हैं, जो कैब एग्रीगेटर्स हैं, तो उससे कई सारे लोगों को गिग इकोनॉमी में पार्टिसिपेट करने का मौका मिला है। इसके साथ ही अगर हम बात करें इसमें सामाजिक आर्थिक सशक्तिकरण की, तो जो नवोन्मेषी उत्पाद होते हैं वे समाज के आशिए पर ये रह रहे लोगों के जीवन स्तर को इसके अंतर्गत इंक्रीज कर देते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें तो धुआं रहित चूल्हा होने से महिलाओं के स्वास्थ्य इसके अंतर्गत इंक्रीज हुआ है। इसके साथ ही वाटर एटीएम लगने से जो महिलाओं को दूर से अब जो पानी लाना पड़ता था वह उससे महिलाओं का बोझ इसके अंतर्गत कम हुआ है और वाटर एटीएम के माध्यम से वह आसानी से पानी ला पाती हैं। इसके साथ ही जो नीतिगत नवाचार होते हैं वह सामाजिक आर्थिक स्थिति को इसके अंतर्गत बढ़ाते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें केसीसी की, तो जो किसान क्रेडिट कार्ड है वह किसानों को अनौपचारिक ऋण की मजबूरी से बचाने में ये सहायता करता है। यानी कि उसमें जो गांव के जो साहूकार होते हैं उनसे उसमें ऋण लेने की जरूरत नहीं पड़ती, जिसके कारण से उनका जीवन स्तर इसके अंतर्गत बढ़ता है। इसके साथ ही जो आशा कार्यकर्ता हैं वह आईएमआर और जो एमएमआर है उसमें सुधार करने में उन्होंने काफ़ी ज़्यादा सहयोग किया है। इसके अलावा अगर हम बात करें जो इनोवेशन होता है वह लोगों की दक्षता को बढ़ा देता है और जिससे कि व्यवसाय करने की जो लागत होती है वह इसके अंतर्गत कम हो जाती है और उसमें जो पूरा करने में जो लगने वाला समय होता है वह भी इसके अंतर्गत डिक्रीज हो जाता है। इसके साथ ही जो सार्वजनिक व्यय होते हैं वह भी इसके अंतर्गत घटते हैं, क्योंकि इसका कई और बेहतर उपयोग किया जा सकता है। जो सार्वजनिक व्यय इसके अंतर्गत संसाधनों में हो रहा था वह उसको कहीं और बेहतर उसका उपयोग किया जा सकता है। इसके अंतर्गत जो नवीन मोबाइल प्रौद्योगिकी हैं, जो बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण से सेवा वितरण जो क्षमता है वह इसके अंतर्गत बढ़ गई है। इसमें जो लीकेजेस होते थे वह इसके अंतर्गत डिक्रीज हुए हैं और जो नकली लाभार्थी थे जैसे कि पीडीएस योजना के अंतर्गत, तो जो नकली लाभार्थी हैं वह भी इसके अंतर्गत डिक्रीज हुए हैं, जिससे जो सरकार का जो खर्चा है, जो व्यय है, वह इसके अंतर्गत डिक्रीज हुआ है। तो ये बात की हमने आर्थिक विकास में नवाचार की आवश्यकता के बारे में। इसके बाद अगर हम बात करें तो देश में कौन कौन से आवश्यक उपाय होने चाहिए जिसके अंतर्गत जो नवाचार है उसको बढ़ाया जा सके। तो इस तरीके का हमें वातावरण तैयार करने की जरूरत है जहां नवाचार बढ़े, जिसमें ज्ञान आधारित जो अर्थव्यवस्था है उसमें वृद्धि करने की जरूरत है, जिससे हमें नीतिगत संतुलन इसके अंतर्गत बढ़ाने की आवश्यकता है। साथ ही साथ जो पेटेंटिंग की जो व्यवस्था है उसको बढ़ावा देना, उसके बारे में लोगों को जागरूक करने की जरूरत है। जो हमारी बौद्धिक संपदा है, जो कागज पर पेटेंट के बारे में नहीं बल्कि ये वास्तविकता में आवेदन की कमी के बारे में संकेतित करती है। इसके अलावा जो हमारा सी एस I R है और अन्य संगठनों को अपने पेटेंट के सामाजिक रूप से उपयोगी, उनके क्या एप्लीकेशन हो सकते हैं जो कि सामाजिक स्तर पर लोगों को बढ़ाएं, तो उसको काम के लिए उनको प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। इसके अलावा जो नमोन्वेष के जो समर्थन के साथ ऐसे उपकरण जो स्थानीय कंपनियों को बाजार शक्ति के दुरुपयोग से बचाते हैं, तो वह भी इसके अंतर्गत बढ़ाने की जरूरत है। इसके अलावा जो आईपीआर अधिकारों के मुद्रीकरण के लिए अपने पारंपरिक उद्योगों को आईपीआर संबंधी जागरूकता इसके अंतर्गत बढ़ाने की जरूरत है। और जो आसान आईपीआर जो नियम है जिसमें अपने पेटेंट, कॉपीराइट एवं एवं पारंपरिक ज्ञान की जो रक्षा है उसकी भी इसके अंतर्गत आवश्यकता की जरूरत है। इसके बाद अगर हम बात करें भारत में आईपीआर की स्थिति के बारे में, तो जो भारत में अधिकांश पेटेंट है विदेशी कंपनियों द्वारा किए जाते हैं। भारत की अगर हम बात करें आईपी कार्यालय की, तो 2017-18 के आंकड़ों के अनुसार जो भारतीय कंपनी के द्वारा 15,000 पेटेंट किए गए, जबकि विदेशी कंपनियों द्वारा 32,000 आवेदक इसके अंतर्गत रहे। इसके साथ ही जो यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा एक इंटरनेशनल आईपी इंडेक्स निकाला जाता है, उसके 2022 के आंकड़ों के बारे में अगर हम बात करें तो 55 देशों में भारत का स्थान 43 था, जो कि एक निराशाजनक स्थिति है। इसके बाद अगर हम बात करें हमारी राष्ट्रीय आईपीआर नीति 2016 के बारे में, तो जो आईपीआर की जो जागरूकता है उसकी जो आउटरीच एवं प्रचार प्रसार सभी वर्गों के बीच में किया जाना चाहिए और जो आईपीआर के सामाजिक, सांस्कृतिक एवं जो आर्थिक लाभ हैं उसके बारे में लोगों में जन जागरूकता बढ़ाने की जरूरत है। तो ये हमारी राष्ट्रीय आईपीआर नीति 2016 के अंतर्गत कहा गया है। इसके अलावा जो आईपीआर का सृजन है उसको प्रोत्साहित करने की जरूरत है। इसके साथ ही जो कानूनी एवं विधायी ढांचा है उसको इसके अंतर्गत आईपीआर से संबंधित मजबूत करने की जरूरत है, जो उसके मालिक के अधिकार के साथ सार्वजनिक हित को भी संतुलित करे।
इसके साथ ही प्रशासन एवं प्रबंधन की भी जरूरत है, जो सेवा उन्मुख आईपीआर प्रशासन को सुदृढ़ीकरण और उसके आधुनिकीकरण की भी इसमें आवश्यकता दर्ज की गई है। इसके अलावा जो आईपीआर का व्यवसायीकरण है उसको बढ़ाने की जरूरत है और जो आईपीआर का उल्लंघन अगर होता है तो उसका प्रवर्तन एवं न्याय निर्णय को भी मजबूत इसके अंतर्गत की जाने की जरूरत है। इसके अलावा जो मानव संसाधन का विकास, जैसे कि हमारा शिक्षण, प्रशिक्षण और जो कौशल निर्माण है उसको मजबूती से इसके अंतर्गत किया जाना चाहिए, जिससे कि जो मानव संसाधन है आईपीआर से संबंधित वह इसके अंतर्गत बढ़ाया जा सके। तो ये हमारी राष्ट्रीय आईपीआर जो नीति है 2016 के माध्यम से किया जा रहा है। इसके साथ ही अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के निष्कर्ष के बारे में, तो जो भारत में शक्तिशाली नवाचार पारिस्थितिकी तंत्र है, जिसमें हमारे आइडिया इंक्यूबेटर्स जो एक्सेलरेटर हैं, टेक्नोलॉजिकल पार्क है, मजबूत बौद्धिक अधिकार की जो व्यवस्था है, संतुलित नियामक प्रणाली है, रणनीतिक रूप से उसको डिजाइन जो मानक है उसको तैयार करने की इसके अंतर्गत जरूरत है। इसके अलावा जो हमारे आर एन डी में जो जीडीपी का जो परसेंटेज है पॉइंट सिक्स से पॉइंट सेवन परसेंट, इसको बढ़ाने की हमें आवश्यकता है। इसके अलावा सीएसआर के माध्यम से अगर हम बात करें तो जो हमारी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है वह उच्च खर्च से संबंधित जो नवाचार है वह इसके अंतर्गत बढ़ा सकती है और जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो पैसा है वह नवाचार को बढ़ाने के लिए उपयोग किया जा सकता है। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया जीएस पेपर टू के भारतीय राज व्यवस्था खंड से। इसी तरीके के सेशन हम आपके बीच में लाते रहेंगे। कल हम लेकर आएंगे वीक फर्स्ट का थर्ड सेशन, जिसके अंतर्गत हम जीएस पेपर थ्री के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। इसकी जो हैंड रिटन नोट्स की जो पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी। इसके साथ ही आप राइटिंग प्रैक्टिस करते रहिए और अगर आप उसका इवैल्यूएशन चाहते हैं तो आप उसको कमेंट सेक्शन में पेस्ट कर सकते हैं, हम उसका इवैल्यूएशन भी आपको प्रोवाइड कर पाएंगे। प्लीज़।